थंबनेल देख करके कमेंट सेक्शन में आगे सिर्फ गाली दे के मत चले जाना, पहले पूरा वीडियो देख लेना। और आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए मैं बता दूं, मैं खुद शाहरुख खान का डाई हार्ड फैन हूं, तो उस थंबनेल के ऊपर मत जाना, जो आपने ऊपर देखा वीडियो देखिए, उसके बाद डिसाइड करना है कि आपने क्या बोलना है कमेंट सेक्शन में एंड वीडियो को लाइक करना है या नहीं करना है। तो देखिए, कल Don 3 के मेकर्स ने ऑफिशियली ये बताया कि 20 तारीख को एक स्पेशल announcement होने वाली है Don 3 को लेकर के। तो इससे उम्मीदें बहुत ज़्यादा बढ़ गई फैंस की। कहीं ना कहीं दोस्तों मैं ये सोच रहा था कि इसमें हमें Don 3 में जो रणवीर सिंह का ऑफिशियली लुक होने वाला है वो हमें दिखाया जाएगा, फिल्म से कोई क्लिप हमें दिखाई जाएगी, बट दोस्तों ऐसा हुआ नहीं। जब इसका आज announcement video आया तो उसमें सिर्फ और सिर्फ इन्होंने अपनी एक्ट्रेस का नाम बताया, हालांकि कोई लुक या कोई फोटो भी नहीं दिखाई, सिर्फ अपनी एक्ट्रेस का नाम बताया एंड कुछ राइटर्स का नाम बताया, जिसे देखने के बाद मेरा सर चकरा गया। मैंने कहा ये क्या बहनचोद, इतना मतलब कहते हैं कि एकदम फुलची पे चढ़ा करके जड़ को काट देने वाली बात हो गई। और ये जो मेकर्स कर रहे हैं ना, ये बहुत गलत स्ट्रेटजी है। आप अपनी फिल्म को लेकर के ओवर हाइप बनाना चाहते हैं, जो कि फिल्म के लिए ही गलत होगा, क्योंकि जब ऑडियंस फिल्म थिएटर में देखेगी और वैसा उनको नहीं मिला जैसा कि आप वादा कर रहे हैं, जैसा कि आप बता रहे हैं बड़ा चढ़ा करके हमारी फिल्म इतनी स्पेशल होने वाली है और हमारा टीजर या ट्रेलर इतना स्पेशल होने वाला है, ऑडियंस देखेगी तो जरूर जब आप रिलीज़ करोगे और वैसा नहीं होता है तो सिर्फ और सिर्फ फिल्म के मेकर्स को इससे घाटा होने वाला है। और वैसा ही कुछ इस announcement video को लेकर के हुआ है। इसमें इन्होंने अपनी एक्ट्रेस कियारा आडवाणी का नाम रिवील किया है, जो कि रणवीर सिंह की अपोजिट इस फिल्म में हमें नजर आने वाली हैं। एंड दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस फिल्म में कॉप का रोल कियारा आडवाणी बिल्कुल नहीं निभाएंगी। मुझे लगता है कि जो डॉन के आसपास एक लड़की का कैरेक्टर लिखा जाता है हमेशा, वही रोल निभाने वाली है कियारा आडवाणी। जैसा कि आपने डॉन वन में देखा होगा, शाहरुख खान के आसपास जो लड़कियाँ रहती हैं उनमें उनका नाम तो मुझे नहीं पता, जैसा कि करीना कपूर रहती हैं, हालांकि वो उनके अगेंस्ट रहती हैं, और एक लड़की और होती है जो कि उनके आसपास रहती है, कुछ उसी तरीके का कैरेक्टर होगा जैसा कि डॉन टू में लारा दत्ता का कैरेक्टर था, तो वैसा ही कुछ यहाँ पे कियारा आडवाणी का कैरेक्टर होने वाला है। कॉप के रोल में मुझे नहीं लगता कि वो कियारा आडवाणी को सूट करेंगे। एंड रणवीर सिंह के opposite Ranveer Singh as a villain तो है ही, अगर डॉन का कैरेक्टर निभा रहे तो वो खुद विलन है, लेकिन उनके जो अपोजिट एक पुलिस के कैरेक्टर खड़ा रहता है तो मुझे लगता है वो निभाने वाले हैं फरहान अख्तर खुद। और उसके बारे में बात भी इसलिए नहीं की जा रही है क्योंकि फिल्म को लेकर के ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा नेगेटिविटी है, एंड ऐसे में अगर फरहान अख्तर खुद अपना नाम सामने रख देते हैं तो फिल्म को लेकर के और भी ज़्यादा नेगेटिविटी बढ़ सकती है। इसलिए दोस्तों जब टीजर आएगा तब हमें पता चलेगा कि जो कॉप का रोल है कौन निभाने वाले हैं। मुझे तो ऐसा लगता है कि फरहान अख्तर खुद कॉप के रोल में अपने आप को कास्ट करने वाले हैं, और वो अच्छा भी है। फरहान अख्तर काफ़ी अच्छे एक्टर हैं, अगर वो कॉप के रोल में आ जाते हैं तो अच्छे सूट करेंगे। एंड रणवीर सिंह के अगेंस्ट और विलन्स कौन होने वाले हैं वो देखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब तक स्ट्रॉन्ग विलन नहीं होगा तब तक के मज़ा नहीं आता है फिल्म में। और साथ ही दोस्तों ऐसा भी हो सकता है कि शाहरुख खान का कोई स्पेशल कैमियो फिल्म में रख दिया जाए, जिससे कि फिल्म और भी ज़्यादा दमदार लग सकती है। शाहरुख खान का कैमियो अगर फिल्म में आ जाता है तो समझ लीजिए कि फिल्म बहुत स्पेशल हो जाएगी। हालांकि दोस्तों लगता नहीं कि शाहरुख खान इस फिल्म में कैमियो करें, क्योंकि शाहरुख खान ऑलरेडी काफ़ी सारे कैमियोज को मना कर चुके हैं। तो ऐसे में देखना होगा कि Don 3 में वो अपना कैमियो करेंगे या नहीं करेंगे। एंड दोस्तों आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं कि आपको सबसे अच्छा डॉन कौन लगता है, अमिताभ बच्चन, शाहरुख खान या फ्यूचर में आने वाला डॉन रणवीर सिंह? कमेंट सेक्शन खुला है दोस्तों, जाकर के अपनी राय लिखना मत भूलना। एंड दोस्तों अगर चैनल पर पहली बार आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर।